उत्तर प्रदेश में बीजेपी को 80 में से सिर्फ 33 सीटें मिली हैं और ये 33 सीटों में से भी 16 सीटें सिर्फ मायावती की BSP की वजह से मिली हैं। अगर Bahujan Samaj Party ने इन 16 सीटों पर वोट ना काटे होते।
ध्रुव राठी का कहना है कि यूपी में बीजेपी को 16 सीटें बसपा की वजह से मिली हैं, अगर बसपा वोट ना काटती। किसी भी पार्टी पर ऐसा आरोप लगाना संविधान के खिलाफ है, क्योंकि संविधान सभी पार्टियों को चुनाव लड़ने का अधिकार देता है। वैसे तो ध्रुव राठी संविधान विरोधी हैं और भारतीय संविधान को मानते ही नहीं हैं। मानते होते तो श्री राहुल गांधी पर वीडियो बनाते। राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस, मीटिंग, रैलियों में हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग करते हैं, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 1 का उल्लंघन है। राहुल गांधी कहते हैं कि संविधान बचाना है, शायद उनके कहने का मतलब यह तो नहीं है कि हमसे संविधान बचाना है। अगर राहुल गांधी संविधान को मानते होते तो भारत देश को भारत कहते, ना कि बार बार हिंदुस्तान। ध्रुव राठी ने राष्ट्रीय पार्टी BSP पर वोट काटने का आरोप लगाया है। जो भी लोग ध्रुव राठी की इस बात से सहमत हैं उनसे कुछ सवाल हैं, जवाब दें। उड़ीसा में कांग्रेस पार्टी की वजह से भाजपा 21 में से 20 सीटें जीत गई। कांग्रेस पार्टी यहाँ एक आधी सीट को छोड़कर ज़्यादातर सभी सीटों पर तीसरे नंबर पर रही। उड़ीसा की जाजपुर लोकसभा सीट से बीजेपी को पाँच लाख चौंतीस हज़ार दो सौ उनतालीस वोट मिले और बीजू जनता दल को पाँच लाख बत्तीस हज़ार छः सौ बावन वोट मिले, जिससे बीजू जनता दल यह सीट सिर्फ पंद्रह सौ सतासी वोटों से हार गई। इस सीट पर कांग्रेस को तिरपन हज़ार एक सौ पैंतालीस ही वोट मिले। क्या किसी ने कहा कि यह सीट बीजेपी को कांग्रेस ने जितवाई? 2019 के लोकसभा चुनावों में उत्तर प्रदेश में बस्ती, मेरठ, सुल्तानपुर, संत कबीर नगर जैसी 20-30 लोकसभा सीटें बसपा मामूली वोटों से बीजेपी से हार गई थी। इन 20-30 लोकसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी 3-4 नंबर पर रही थी और 4-5 प्रतिशत ही वोट मिला था। क्या किसी ने कहा था कि यूपी में बसपा 20-30 लोकसभा सीटें कांग्रेस की वजह से हारी हैं या सीटें भाजपा को कांग्रेस ने जितवाई हैं? बताइए।